Physics की फ्रंटियर्स कितनी होती हैं? Physics बेसिकली साइंस का एक फंडामेंटल और एक्सपेरिमेंटल बेस्ड साइंस है। अगर पूरी साइंस में से Physics को निकाल दिया जाए तो समझ लें कि ये पिलर्स हैं, केमिस्ट्री, मैथ, बायो, Physics, ये बिल्डिंग के पिलर हैं। अगर उस एक उस पिलर में से Physics का पिलर निकाल दें तो पूरी बिल्डिंग गिर जाती है। इतनी इंपॉर्टेंट है Physics। तो Physics की, या हम यूँ भी कह सकते हैं साइंस की फ्रंटियर्स या Physics की फ्रंटियर। फ्रंटियर्स कहते हैं इसकी लिमिट, कहाँ तक हम इसको स्टडी कर सकते हैं, कहाँ तक इसको डिस्कस कर सकते हैं। तो इसकी थ्री फ्रंटियर्स हैं। पहली जो इसकी फ्रंटियर्स है उसको हम कहते हैं world of extremely large. World of extremely large मतलब वर्ल्ड बहुत बड़ी है। साइंस यानी Physics बहुत बड़ी वर्ल्ड को डिस्कस करती है। जैसे बिग बैंग थ्योरी है, big bang theory origin of universe है। यूनिवर्स हमारी कैसे क्रिएट हुई, अर्थ की बात नहीं कर रहा, यूनिवर्स, यूनिवर्स कैसे क्रिएट हुई, ये बिग बैंग थ्योरी बताती है और ये Physics में स्टडी करते हैं। मतलब लार्ज ऑब्जेक्ट को भी इसमें हम डिस्कस करते हैं। फिर वर्म होल के बारे में सुना हुआ है। वर्म होल क्या होते हैं? ये कहा जाता है कि हमारे स्पेस में, मे बी अर्थ पे भी हो, हमारी स्पेस में ऐसी प्लेसेस हैं, ऐसी जगह हैं जहां हम जाएं तो उधर जा पाँव रखते ही करोड़ों बिलियंस, करोड़ों बिलियंस डिस्टेंस अवे कहीं और निकल आएंगे। मतलब यूँ लेट कर लें, मैंने उस जगह पे पाँव रखा सैटर्न पे, सैटर्न सैटेलाइट, सैटर्न प्लानट है, सैटर्न पे पाँव रखा तो अब मैं किसी और दुनिया में जाके, किसी और सियारे में, किसी और गैलेक्सी में जाके निकलूँगा। मतलब ये वर्म होल क्या है, शॉर्टकट है, शॉर्टकट है, एक टनल है, एक सुरंग है जहाँ पे ये एक लॉन्ग पाथ है, तो आप इधर से एंटर होंगे तो ये शॉर्टकट आपको कहीं भी ले जाएगी। ठीक है, जैसे आपने इस्लाम में भी सुना, मिराज का वाक़या सुना, बहुत स्पीड से आगे चलते हैं तो बहुत ज़्यादा बस स्पेस में डिस्टेंस ट्रैवल कर जाते हैं। तो साइंस ने ये प्रूफ्ड कर दिया हुआ है कि हमारी, हमारे स्पेस में वर्म होल हैं, लेकिन उनको अभी ढूंढना है। जहाँ जब भी वो हमें मिल गए, आप उस पर पाँव रखेंगे तो आप एक पाँव उस वर्म होल पे अभी रखा है, उसी वक्त थोड़े ही टाइम में आप किसी नई गैलेक्सी में निकल जाएंगे। और आपको अगर अंदाज़ा हो हमारी इधर कितनी गैलेक्सीज हैं, स्टार्स हैं, तो जितने भी समुंदर हैं हमारी दुनिया के, जितने भी समुंदर हैं, दरिया हैं, इनकी सहरा हैं, उनकी रेत को इकट्ठा कर लें, उसका एक ज़रा पकड़ लें, उस एक ज़रे को भी हज़ार टुकड़े कर लें, पीसेस कर लें, तो एक ज़रा हमारी ये गैलेक्सीज, ये सन है, स्टार्स हैं। तो बहुत बड़ी है हमारी यूनिवर्स। तो इतनी बड़ी यूनिवर्स में एक स्टार करोड़ों बिलियंस डिस्टेंस अवे है, करोड़ों बिलियन किलोमीटर अवे डिस्टेंस पे है, तो वहाँ तक जाने के लिए हमारी एज ही बहुत कम है। हमारी एज मैक्सिमम कितनी हो सकती है? 50 ईयर, 100 ईयर, 100 ईयर्स के बाद डेथ हो जाती है। अगर आप वर्म होल पे पाँव रखते हैं तो दूसरी तरफ आप करोड़ों बिलियंस नूरी साल के डिस्टेंस पे कहीं और जाकर निकलेंगे। आप जहाँ पे 100 साल ज़िंदा रहना है, आप करोड़ों साल के बराबर टाइम का डिस्टेंस आप ट्रैवल कर जाएंगे। मतलब ये वर्म होल के थ्रू पॉसिबल है। तो जापान में एक लेबॉरेटरी है, उन्होंने ये प्रूफ कर दिया है कि आप ऑब्जेक्ट को इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र कर रहे हैं, एक जगह पे इंफॉर्मेशन सेंड की, डाली और उसी वक्त वो सैटेलाइट पे पहुंच गई। मतलब इतनी वो फास्ट इंफॉर्मेशन भी वो बात कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंटल हो गया जदीद। ये अब इन शॉर्ट इस पर फिर और डिटेल से बात करेंगे। इन frontiers of physics में हम पढ़ें कि हम वर्ल्ड एक्सट्रीमली लार्ज है, उस एक्सट्रीम लार्ज वर्ल्ड को भी हम physics में, साइंस में स्टडी करते हैं। दूसरी है इसकी, तीसरी पहले देख लेते हैं। तीसरी है world of extremely small. World बहुत स्मॉल भी है, वर्ल्ड बहुत स्मॉल भी है, जैसे एटम नज़र नहीं आता, उसके अंदर चले जाएं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, वो भी नज़र नहीं आते, उसके अंदर चले जाएं प्रोटॉन के अंदर क्वार्क्स हैं, इतने छोटे पार्टिकल नज़र नहीं आते, वो म्यूऑन्स, एंटी पार्टिकल, ई टी सी, बहुत सारे पार्टिकल हैं जो हमें नज़र नहीं आते। बहुत अटॉमिक, सब अटॉमिक लेवल पे हम भी जो साइंस स्टडी करती है वो physics कहलाती है। फिर अब थर्ड पे चलते हैं, world of middle size things. World of middle sized things मतलब दरमियानी साइज़ की जो चीज़ें हैं उनको भी स्टडी करती है। अब मिडल साइज थिंग्स में आ जाएंगी मॉलिक्यूल से लेकर अर्थ तक जितने भी ऑब्जेक्ट हैं उनको हम इसमें डिस्कस करेंगे। मॉलिक्यूल का साइज़ ले लें और अर्थ का साइज़ ले लें, इसके दरमियान तमाम ऑब्जेक्ट को डिस्कस करना कहलाएगा world of middle size things. तो ये हमने फ्रंटियर्स देख ली। तो फ्रंटियर्स कहाँ तक physics स्टडी कर सकती है, लिमिट क्या है साइंस की, physics की स्टडी करने की। World of extreme large, black hole को स्टडी करते हैं। वर्ल्ड बहुत बड़ी है, ब्लैक होल है इसके अंदर, ये अर्थ बनती है, एक्सपेंड हुआ, बिग बैंग हुआ। बिग बैंग हमारी कुरान पाक में भी मेंशन है कि अल्लाह ताला कुरान पाक में बताता है कि हम ही इसको बनाने वाले हैं, ये मफहूम बता रहा हूँ, और हम ही इसको एक्सपेंड कर रहे हैं। और साइंस भी आज की बता रही है कि बिग बैंग हुआ था और अब क्या हो रहा है, वो एक्सपेंड करता जा रहा है। कुरान पाक में ये आज से चौदह सौ साल पहले ही इसका जिक्र कर दिया गया था। मतलब ये बड़ी लार्ज साइंस को स्टडी करना, ब्लैक होल को स्टडी करना, ब्लैक होल को स्टडी करना, ये स्टीफन हॉकिंग ने ब्लैक होल को डिस्कस किया था। ये स्टीफन हॉकिंग की ये बुक है, a brief history of science, ये उर्दू में है, तो वक्त की मुख्तसर तारीख ये उर्दू में है। Brief history of science English में भी है। तो ये इसमें पूरी डिटेल बताई हुई है ब्लैक होल के बारे, टाइम के बारे में इसने पूरी डिटेल से बात की हुई है। ये अगर आपको टाइम मिले तो ये ज़रूर पढ़े, नहीं तो ये इस पर भी मैं एक आपको वीडियो बना के अपलोड करूँगा। फिर world of middle science दरमियानी चीज़ों को स्टडी करना, world of extremely small things, ठीक है। ये हमने फ्रंटियर्स देख ली। अब चलते हैं कि physics technology में क्या रोल प्ले करती है, role in technology. तो physics बेसिकली इम्पोर्टेंट पार्ट है साइंस का और physics इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है साइंस, टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग में। तो बेसिकली टेक्नोलॉजी और साइंस की वजह से इंसान का नुक्ता नज़र चेंज होता है और साइंस और टेक्नोलॉजी एक मेन फोर्स है जो इंसान का नुक्ता नज़र को चेंज कर देता है। मतलब शुरुआत में हम अगर ट्रैवल करते थे तो कई कई दिन, कई कई महीने एक जगह से दूसरी जगह जाने पे लग जाते थे, लेकिन अब क्या होता है, आप बैठे आधे घंटे में लाहौर के एक एंड से दूसरे एंड पे पहुंच जाते हैं, आधे घंटे में एक कंट्री से दूसरे कंट्री चले जाते हैं। आप तो जापान में अब इतनी फास्ट ट्रैवलिंग ट्रेन आ गई है कि वो आपको आधे घंटे के अंदर 500 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल कर जाती हैं। मतलब बहुत टेक्नोलॉजी आ गई है, मैनकाइंड इंसान की जो सोच है वो बदल दी हुई है और इस टेक्नोलॉजी और साइंस में physics इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और आपने देखा होगा शुरू में अगर आप ताज आप ताजमहल का नाम सुना हुआ है, इंडिया आगरा में ये ताजमहल बनाया था शाहजहाँ ने अपनी बीवी के लिए, उसके प्यार में। तो देखें यहाँ पे दो पॉइंट ऑफ व्यू हैं। एक ये है कि आप रेत से, सैंड से सिलिकॉन बनाएं, उस सिलिकॉन से कंप्यूटर चिप्स बनाएं, उस चिप्स से आप कंप्यूटर नेटवर्क बनाएं, उससे नेटवर्क से कंप्यूटर बनाएं और आईटी में आगे आप प्रोग्रेस करें। दूसरा ये है कि उसी रेत से, सैंड से आप महल बनाएं, सैंड कैसल बनाएं और इंजॉय करें। दो पॉइंट ऑफ व्यू हैं। तो आप तो जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया, रेत से, सैंड से सिलिकॉन बनाई, कंप्यूटर नेटवर्क बनाई, टेक्नोलॉजी बनाई और आज इतनी टेक्नोलॉजी हो चुकी है कि दुनिया में कहीं पे भी एक वाक़या होता है, इवेंट होता है, तो वो आप बार बार कहीं पे भी देख सकते हैं। जैसे इंटरनेट की दुनिया में आज का लेक्चर जो अपलोड हुआ है आप बाद में कभी भी देख सकते हैं, इतनी टेक्नोलॉजी हो चुकी है। लेकिन दूसरी तरफ वो शाहजहाँ ने अपनी बीवी के प्यार में, लव में एक ताजमहल बनाया। ताजमहल बना के लोगों के लिए वो बस एक बिल्डिंग है, वो किसी फ़ायदे के लिए नहीं काम आ रही। तो आप किसको प्रेफर करना पसंद करेंगे? मुझे उम्मीद है कि आप फर्स्ट वाले को प्रेफर करेंगे जिसमें सैंड से सिलिकॉन, सिलिकॉन से कंप्यूटर नेटवर्क और आगे टेक्नोलॉजी बढ़ती जाएगी। तो ये हमने रोल भी देख लिया टेक्नोलॉजी में। नेक्स्ट ये आज का आ, हमने टॉपिक जो पढ़ा इसमें नेचर फिलोसफी को देखा, बायोलॉजिकल फिजिकल साइंस को देखा, physics की डेफिनेशन की ब्रांचेस देखी, फर्दर ब्रांचेस physics जो कि इम्पोर्टेंट पार्ट है और दूसरी physics दूसरी ब्रांचेस के साथ मिलकर भी ब्रांचेस के साथ मिलकर भी और मज़ीद फील्ड प्रोवाइड करती है, जैसे बायोफिज़िक्स, बायोकेमिस्ट्री और भी ब्रांचेस हैं। फिर इसके अलावा फिर हमने देखा frontiers of physics, physics की physics की क्या फ्रंटियर्स हैं। हमने देखा कि बिग बैंग थ्योरी है, रेडियो टेलीस्कोप है, रेडियो टेलीस्कोप से जो इन्फॉर्मेशन आती है उधर से हमें पता चलता है वर्ल्ड अभी भी एक्सपेंड कर रही है।
कई सौ बिलियंस पहले वो बिग बैंग हुआ था, आज हम उसको डिटेक्ट कर कर सकते हैं। मिडल साइंस थिंग्स को, वर्ल्ड ऑफ एक्सट्रीमली स्मॉल को, role role in the technology देखा। नेक्स्ट वीडियो में इससे अगला टॉपिक हम देखेंगे। तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो तीनों वीडियोस के लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिए हैं, तो आप ज़रूर देखें। और अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि आपका वीडियो रेगुलरली मिलती रहें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।